बिस्मिल्ला रहमाराहिम इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में हम थ्री काइंड आफ ट्रिग्नोमेटिक फंक्शन्स का डेरिवेटिव फाइंड उट कर चुके है बाइड डेफिनेशन अफ डिफ्रेंशियेशन या बाइफस्ट प्रिंसिपल तो वो कुछ इस तरीके से अमारे पास कि डेरिवेटिव आफ साइन एक्स आपके पास बराबर है कॉस एक्स के और डेरिवेटिव आफ कॉस एक्स आपके पास बराबर है माइनस का साइन एक्स एंड डेरिवेटिव आफ टैन एक्स आपके पास बराबर था सीकेंट स्केर एक्स तो यह इन तीन ट्रि trigonometric functions हैं, उनका derivative find out करेंगे, so let's start करते हैं, पहला function है हमारे पास, secant x, तो secant x का derivative क्या होता है, सबसे पहले आपने let करना है, कि y आपके पास secant x के बराबर है, अब मैं इसको लिख सकता हूँ, y is equal to one upon cause x, क्योंकि हम जानते हैं, कि secant x बराबर होता है, one upon cause x के, तो मैंने इसको इस तरीके से लिखा, अब मैं इसको differentiate करूँगा, so taking derivative, taking derivative on both sides, with respect to x, तो ये वाला साइट मेरे पास बन जाएगा, dy upon d of x, और यहाँ पर मेरे पास बन जाएगा, d upon dx of, one upon cause x, अब ये हमारे पास one upon cause x, cause x divide में हैं, तो यहाँ पर हम जूज करेंगे quotient rule का, तो उपर वाला हमारे पास f of x है, नीचे वाला हमारे पास g of x है, तो quotient rule क्या कहता है, g of x का square means cause x का square, all का square, पिर, derivative of first function, d upon dx of one, second function as it is, cause x as it is, minus derivative of cause x, and second function as it is, जो की one है, अब इसको derivative of one आपके पास किसके बराबर है, constant is zero है, तो ये इस पूरे टर्म को zero कर देगा, बकाई आपके पास बचेगा, minus derivative of cause x आपके पास, minus sin x के बराबर है, ये हम प्रूफ कर चुके है, ये फार्मूल है हमारे पास, ये आपके पास cause square x बन जाएगा, अब इसको मज़ीद हम simplify करेंगे, minus minus plus हो जाएगा, यहां पे आजाएगा, sin x divided by cause square x, तो इसको मज़ीद मैं एक simplification form में लिकूँँगा, मैं cause square x को break करूँगा, one upon cause x में और sin x upon cause x में, cause square x था, दोनों को मैंने अलग-अलग लिका, अब one upon cause x आपके पास बराबर होता है, secant x के, जो कि यहां पर है, और sin x upon cause x आपके पास बराबर होता है, 10 x के, so this is the derivative of secant x, तो यह formula प्रूव हो चुका है, अब next function की तरफ जाते हैं, जो क्या है, cause secant x, same like, same process अपने use करना है, तो सबसे पहले आपने let करना है, कि y आपके पास बराबर है, cause secant x के, तो मैं लेक सकता हूँ, y is equal to 1 upon sin x, क्योंकि हम जानते है, cause secant x हमारे पास बराबर होता है, 1 upon sin x के, इस formula का use करके, मैंने इसको इस formula कर, अब taking derivative on both sides, तो यह हमेरे पास बन जाएगा, dy by dx, और इस तरफ बन जाएगा, d upon dx of 1 upon sin x, अब यहाँ पर use करूँगा, question true का, नीचे मेरे पास sin x है, तो sin x का square, sin square x इसको लिख सकता हूँ, अब question true क्या है, derivative of first function, first function हमारे पास 1 है, and second function as it is, sin x as it is, minus का derivative of second function, and first function as it is, जो की 1 है, अब यह derivative of 1 आपके पास किस के बराबर होता है, 0 के बराबर होता है, यह पूरे term को क्या कर देगा, 0 कर देगा, तो आपके पास बचेगा क्या, minus derivative of sin x आपके पास किस के बराबर है, cos x के, और नीचे आपके पास क्या है, sin square x, अब मैं इसको similar, जैसे पहले वाले वीडियो में हमने किया, तब पहले वाले कोश्चा में, कि minus का cause x को, sin square x को break करूँगा, तो यह मेरे पास minus का cause x divided by sin x, dot 1 upon sin x, मैंने sin square x को divide किया sin x, sin x, मैं दोबारा से multiply करो, यह यह वाला form बन जाएगा, तो यह मेरे पास minus आगिया, cause x upon sin x, किसके बराबर है, cot x के बराबर है, and 1 upon sin x, आपके पास किसके बराबर है, cosecant x के बराबर है, तो इसको हम लिख सकते हैं, minus का cosecant x, cot x, this is the derivative of cosecant x, तो derivative of cosecant x आपके पास किसके बराबर है, minus cosecant x, cot x, third one है, हमारे पास, cot x, इसके लिए भी similar procedure यूज़ होगा तो आपने क्या करना है सबसे पहले लेट करना है कि वाई आपके पास बराबर है कॉट X के अब एक फार्मूला कर यूज़ करना है कॉट X आपके पास किसके बराबर है 어서 X upon sine X के तो मैं इसको इस फार्म में लिकुँँगा के कॉट X अपके पास बराबर है cause X upon sine X के अब taking derivative on both sides तो ये वाला सैड मेरे पास बन जाएगा dy upon dx and ये वाला सैड बन जाएगा d upon dx of cause X upon sine X अब इस पर उसका कोशन टूल का तो इस case में cause x आपके पास f of x है और sin x आपके पास g of x है तो quotient rule किस तरीके से है sin x का square sin square x derivative of first function d upon dx of cause x and second function as it is sin x as it is पिर आपके पास minus है derivative of second function sin x and cause x as it is तो अब derivative apply करते है derivative of cause x आपके पास minus sin x की बराबर होते है और sin x as it is minus derivative of sin x आपके पास cause x की बराबर होते है and cause x as it is divided by sin square x अब इसको मैं लिख सकता हूँ sin multiply by sin sin का square बन जाएगा sin square x minus का ये बन जाएगा cause square x divided by sin square x अब मैं क्या करूँगा यहां से मैं minus को कामन लूँगा तो ये minus मेरे पास कामन लूँगा यहां पर आपके पास आजाएगा sin square x plus का cause square x और नीचे आपके पास है sin square x अब मैं यूज़ करूँगा एक trigonometric identity का के sin square x plus cause square x आपके पास 1 के बराबर होता है तो इस पूरे की जगापर मैं 1 लिखूँगा 1 upon sin square x और 1 upon sin square आपके पास किसके बराबर है minus का cosecant square x so the derivative of cot x आपके पास किसके बराबर होता है minus का cosecant square x के तो मेरे खाल से जितने भी trigonometric ratios थे trigonometric functions थे उन सब का derivative हम find out कर चुके है तीन को हमने इस तरीके से find out किया और बकाया जो तीन था उनको हमने by definition of differentiation find out किया था so आज के video lecture में इतना ही काफी मिलेंगे next video में इतना अधर एंपल लाफ इस